प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 दिसंबर को अमृत भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाने जा रहे हैं। अयोध्या से बिहार के दरभंगा के लिए चलने वाली इस ट्रेन का किराया अन्य ट्रेनों के मुकाबले 17 फीसदी तक महंगा रहने वाला है। इसे ट्रेन ने अनारक्षित और शयनयान श्रेणी होगी। वातानुकूलित श्रेणी अभी इस ट्रेन में नहीं लगाई जा रही है। इसका किराया भी अभी निर्धारित नहीं किया गया है। इस ट्रेन का न्यूनतम किराया रेलवे बोर्ड ने पैंतीस रुपये निर्धारित किया है। ये रेल किराया जीरो से पचास किलोमीटर के लिए वसूल किया जाएगा। वंदे भारत की तरह यह भी पुलपुस ट्रेन है। इसे आरंभिक समय में वंदे भारत साधारण कहा जा रहा था। ट्रेन में 22 कोच लगाए जा रहे हैं। 12 कोच अनारक्षित श्रेणी के होंगे। इसमें 6000 हॉर्स पावर के दो इंजन लगाए जा रहे हैं। इसे चितरंजन रेल कारखाना में तैयार किया गया है। रेलवे बोर्ड से मिली जानकारी के अनुसार अयोध्या से चलने वाली अमृत भारत एक्सप्रेस को आनंद विहार तक लाया जाएगा। वहीं दूसरी अमृत भारत ट्रेन इसी वित्त वर्ष में पश्चिम बंगाल के मालदा टाउन से बेंगलोर के बीच चलाई जाएगी। ट्रेनों का ट्रायल रन पूरा हो चुका है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने भी इस ट्रेन के ट्रायल रन पर खुशी जाहिर की है। सभी सीटों पर कुशन लगाए गए हैं। सभी के लिए चार्जिंग पॉइंट है। मोबाइल रखने के लिए होल्डर भी लगाए गए हैं। पहली बार ट्रेन में हवाई जहाज की तर्ज पर रेडियम लैमिनेशन किया गया है। वंदे भारत की तरह पूरी तरह से जर्क प्रूफ बनाया गया है। इसकी अधिकतम गति 130 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। खाना खाने के लिए फोल्डेबल टेबल दी गई हैं। इस वित्त वर्ष में दो अमृत भारत ट्रेन चलेंगी। नए वित्त वर्ष में हर महीने 30 अमृत भारत ट्रेन ट्रैक पर आएंगी।